यूपी, पंजाब और बंगाल सहित कई राज्यों के किसानों को खेती में ट्रेंड करने वाला, किसानों की दर्द सुनने वाला बिहार में कोई नहीं है ऐसा हम नहीं कह रहें, बलकि ये कहना है आलू उत्पादन विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले, नालंदा के राकेश कुमार का यकीन नहीं हो रहा, तो खुद ही सुन लीजिए क्या दिक्कत हो रहे हैं आप लोगों को? जैसे बहुत हुँ, यहां के जितने विकिसान है आलू उत्पादक के साथ, सारे को प्रोब्लम यह हो रहा है कि आलू उपजाल यह है और आलू को रखने के लिए कोल्ड अश्वय में जग़ा ही नहीं दे रहा ह। यहां पे एक दो कल्ड अश्वय सब और करके सारे अस्टोर्ज बोलता है कि साव फूल हो गिया है जैब कि उन लोग सारा बैपारी का आलू रात में लेता है जो हम लोग यहां का जिला परसासन से दिमांड करते हैं कि हम लोगों को आलू बीज के लिए भी कम से कम रखा जाए ताकि आगला साल हम लोग आलू को रोब सके जो की आलू उत्पादन करने में हमने यहां नहीं बलंकि 200 हमने नंबर बन अलू जाये हैं जो कि आप यहां देखे होंगे कि हमारा रास्पती आवाड भी मिला है। और हम लोगों को मेहनरा किसी अवाड भी इस पर मिला है जो कि आलू पदन हमारे देखा देखी यहां नहीं यूपी का किसान भी यहां आकर के हम लोग से सीखके गिया है बंजाब का भी किसान आया था जारखन का भी आया था बंगाल का भी आया था जो कि हम लोग अच्छे ध नालंदा में एक दो नहीं बलकि कई किसानों की ये सिकायत है किसानों का कहना है कि cold storage में आलू नहीं रखा जा रहा और भिचौलियों ने पूरी तरह से cold storage पर कबजा कर लिया है कि देखिए अब लोग तो आलू जालिये हैं अडले साल के लिए बीच के लिए रखना चाते हैं बीच के लिए कोची कहता है अलू जालिये हैं तक लिए रखना रखना रहा है क्या करता है क्या बोलता है जग्ये नहीं क्या करेंगे कबसे आई से रखे हुआ है या आठ दिन से आठ दिन से कोड़ा हुआ है मतलब क्या मांग करते हैं आप सरकार से सरकार से ही मांग करते हैं किता कि हम लोग का बीच के लिए जो आलू है पुलिस टोज में रखा जाए तक अगले साल हम लोग रोपाई करें अगला साल रोपेंगे जब बिहार के मुकमंतरे नितीश कुमार के ग्रह जिले में किसानों के सुनने वाला कोई नहीं है तो सूबे के दूसरे जिलों में किसानों का क्या हाल होगा इसका अंदाजा असानी से लगाये जा सकता है देशवा नियूज के लिए नालंदा से महमूद आलम की रिपोर्ट